कार्तिक महीने का महात्में, पहला अध्याय, दोस्तों अनभो ग्यान गंगा चैनल पर आपका स्वागत है, दोस्तों कार्तिक महात्में सुने, एक बार नयमय श्रन्ड तीर्थ में स्री सूद जी ने 88,0021 रिशियों से कहा, अब मैं आपको कार्तिक महात्में का बिस्तार से जिसका सरवण करने से मनुष्य के सभी पाप नश्ठ हो जाते हैं और अंत में बैकुंठ धाम की प्राप्ति होती है। जनम दाता भी धन हैं जो आपकी सोला हजार इस्त्रियों के बीच में आपकी परम प्यारी पत्नी बनी। मैंने आपके साथ नारत जी को वा कल्प बिच आदि पुरुष बिधि पूर्बक दान में दे दिया। परंत वही कल्प बिच मेरे घर लहराया करता है। यह बात मिरत लोक में किसी इस्त्री को ज्यान नहीं है। हे तिरलोकी नात मैं आप से कुछ पूछने की इच्छुक हूँ। आप मुझे किर्पया कार्तिक महात्म की कथा पिस्तार पुर्बक सुनाईए। जिसको सुनकर मेरा हित हो और जिसकी करने से कल्प परियंत भी आप मुझसे विमुक ना हूँ। दोस्तों आप भी अच्छे से कथा सुनिये। सूद जी आगे बोले। सत्यभामा की ऐसे बचन सुनकर श्रीकिष्ण ने हस्ती हुए सत्यभामा का हाथ पकरा। और अपने सेवकों को वही रुकने के लिए कहकर बिलास इुक्त अपनी पत्नी को कल्प ब्रिच के नीचे ले गए। फिर हसे। हे प्रिये, सोलह हजार रानियों में से तुम मुझे प्राणों के समान प्यारी हो। तुम्हारे लिए मैंने इंद्र योम देवताओं से बिरोध किया था। हे कानते, जो बात तुमने मुझे से पूछी है, उसे सुनो। एक दिन मैंने तुम्हारी इच्छा पूर्ति के लिए गरुण पर सवार होकर इंद्र लोग जाकर कल्प बिच्छ मांगा। इंद्र द्वारा मना किये जाने पर इंद्र योम गरुण में घोर संग्राम हुआ और गव लोग में भी गरुण जी गवों से इवध किया। गरुण की चोच, चोट से उसके कान योम पूछ कटकर गिरने लगे। जिससे तीन बस्तुएं उत्पन हुए। कान से तंबाकू, पूच से गोभी और रक्त से मेधी बनी। इन तीनों का प्रयोग करने वाले को मोक्ष नहीं मिलता। तब गवों ने भी क्रोधित होकर गरुण पर वार किया। जिससे उनके तीन पंक तूटकर गिर गए। इनके पहले पंक से नीलकंठ, दूसरे से मौर और तीसरे से चकवा-चकवी उत्पन हुए। हे प्रिये इन तीनों का दर्शन करने मात्र से ही सुभखल प्राप्त हो जाता है। हे प्रिये अब मैं तुम्हारे द्वारा पूर्व जन्म में किये गए पुर्व कर्मों को विस्तार पुर्वक कहता हूँ। उसे सुनो। प्राप्ध ने अपनी कन्या का विबाह अपने ही चंदर नामक सिस्ष के साथ कर दिया। वह चंदर को अपने पुत्र के समान मानता था। और चंदर भी उसे अपनी पिता की भात समान देता था। एक दिन वह दोनों कुश्वा समिधा लेने के लिए जंगल में गये। जब वह हिमाले की तलहटी में ब्रमण कर रहे थे तब उन्हें एक राच्छस आता हुआ दिखाई दिया। उस राच्छस को देखकर भय के कारण उसके अंग इस्थिल हो गये। और वह वहां से भागने में भी असमर्थ हो गये। तब उस काल के समान राच्छत ने उन्हें दोनों को मार डाला। चुकि वह धर्मात्मा थे। इसलिए मेरे पार्सद उन्हें मेरे बैकुंड धाम में मेरे पास ले आये। उन दोनों द्वारा आजीवन सूर्य भगवान की उपासना करने के कारण मैं दोनों पर अतिप्रशन्न हुआ। गणेश जी, सिवजी, सूर्य, योम देवी इन सबकी पूजा करने वाले मनुष्ट को स्वर्ग की प्राप्ति होती है। मैं एक होता हुआ भी काल और कर्मों के भेड से पांच प्रकार का होता हूँ, जैसे एक देवधत, पिता, भराता, आदि नामों से पुकारा जाता है। जब वोई दोनों बिमान पर आरुण होकर सूर्य के समान तेजश्वी रूपवान चंदन की माला धारन की हुए मेरे भवन आये तो वोई दिव भोगों को भोगने लगे। दोस्तों, पहला अध्याय यहीं पर समापत होता है। दूसरे अध्याय के लिए अगला वीडियो जरूर देखें। दोस्तों, ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए चैनल को सस्क्राइब जरूर कर ले। बेल आइकन को भी प्रेस करें, यहां से अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक से कमेंट जरूर करें, कमेंट में लच्चमी नारायन जरूर लिखें, थैंक्यू सोमस, धन्यबाद